क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। नए पॉडकास्ट के साथ हम दोनों आपके सामने आ गए हैं, लौट आए हैं और ये भी विदेश से शायद लौट आए हैं, इसलिए मेरे को पिछला वाला पॉडकास्ट अकेले करना पड़ा था, बट इस बार finally my <laughs> तो my partner in crime, और एक्चुअली जो पॉडकास्ट हम बना रहे हैं वो तो कई लोगों के लिए क्राइम ही है।
लौट आए। global citizen Indian citizen हो गए हैं। देखो क्राइम तो करते हो क्राइम तो करते हो आप।
<laughs> तो आज का वीडियो का मुद्दा जो है वो भी काफ़ी ज्वलंत है, आ, और वो है पेड वीडियोस के around, branded videos, हाँ तेरे घर में पनीर बनेगा वाला आदमी।
बिल्कुल बिल्कुल सर। Sponsored videos, paid videos, content, बिका हुआ आदमी, जिस भी तरीके बनेगा यहाँ।
तो हम थोड़ा कॉन्टेक्स्ट सेट कर देते हैं कि क्या कहानी है।
बताइए सर।
वीडियो में ये बात करने वाले हैं क्योंकि हमने देखा है कि यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस एक्चुअली स्पॉन्सर्ड भी होते हैं, पेड वीडियोस भी होते हैं, हमने भी किए हैं इन the past. तो नज़रिया लोगों का क्या रहता है पेड वीडियोस को लेकर, एक क्रिएटर का क्या नज़रिया रहता है, एक ब्रांड जिसके साथ में वो कोलैबोरेट कर रहे हैं उनका क्या नज़रिया रहता है, क्या वो चाहते हैं कि आप ऑनेस्टली लोगों को बताओ कि वो पेड वीडियो है या नहीं है, क्योंकि बहुत सारे ब्रांड्स ऐसा चाहते नहीं हैं।
हम्म। कौन कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है, क्यों कर रहा है, क्यों नहीं कर रहा है, क्यों करना चाहिए, क्यों नहीं करना चाहिए, हर एक चीज़ की बात।
इन सब चीज़ों की बात करने वाले हैं। और हमें भी पेड वीडियोस जो हैं, मतलब आ, हमारा क्या टेक है, हम भी करते हैं, और दूसरे जो करते हैं तो उनसे क्या दिक्कत है हमें, तो उन सब चीज़ों की बात करने वाले हैं।
हम्म। हम्म। दो शब्द आते जाएंगे बार बार, एडिटोरियल, एडवर्टोरियल, ये दो वर्ड शायद आते जाएंगे।
राइट जी।
एडिटोरियल का मतलब होगा कि भैया वो चीज़ जो छापने, बनाने, वीडियो डालने के लिए किसी ने पैसे नहीं दिए हैं, मतलब जिस जिसके बारे में बात हो रही है उसने पैसे नहीं दिए हैं।
हम्म
और एडवर्टोरियल या एडवर्टीजमेंट का मतलब ये हुआ है कि वो वीडियो, वो आर्टिकल, वो चीज़ जिसको छापने या जिसको पब्लिश करने के लिए जिसके बारे में बात हो रही है उसने पैसे दिए हैं।
राइट,
ठीक है, माइक एडजस्ट हो गया आपका, चलो।
माइक एडजस्ट। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि भैया ऐड क्या होता है। अब ऐड के बारे में आप सभी जानते हैं, बचपन से एड्स देखते आए हैं, दूरदर्शन पे ऐड देखें, अखबारों में ऐड देखें। ऐड मतलब प्रॉपर जहाँ पे दिखता है कि भैया ये ऐड है, इतने प्रतिशत की छूट है, ये खरीदिए और ऐसा है, ज्वेलरी है, जो भी है, गाड़ियाँ हैं, सबके एड्स आते हैं अखबार में।
हम्म। सोमवार सोमवार बुधवार इन डॉक्टर से मिलें।
हाँ हाँ बिल्कुल, संत क्लिनिक वाले, और हर जगह किसी जगह जुनेजा क्लिनिक और पता नहीं क्या क्या क्लिनिक होती है, तो फार्मेसी वाले आते हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, फार्मेसी। हाँ, बेसिकली क्लियरली अंडरस्टूड होता है कि एक अखबार में जब हर तरफ न्यूज़ है तो बीच में कहीं ऐड भी है, या हर तरफ ऐड है तो बीच में कहीं न्यूज़ भी है।
राइट हम्म हम्म
सिंपल सा गेम है। और फिर वो आता है टीवी में।
राइट,
टीवी में एंकर बोल रहा है, चिल्ला रहा है, और वो चिल्लाना बंद होता है तो ऐड आता है, उसमें ऐड वाले चिल्ला रहे हैं, फिर वो बंद होता है तो एंकर वापस चिल्लाता है, या नीचे बैनर चल रहे हैं, वैसे चल रहा होता है।
बिल्कुल, चिल्लम चौट।
<laughs> या क्रिकेट का मैच चल रहा है, विराट कोहली चक्के मार रहा है, जैसे ही ओवर खत्म हुआ विराट कोहली वापस ऐड कर रहा है।
हाँ नहीं, वो तो इनफैक्ट अब तो T shirts, V shirts, bat हेलमेट हर जगह ऐड ही ऐड है।
हाँ, हर जगह ऐड, हर जगह ऐड ही ऐड है।
उसमें से विराट कोहली आपको ढूंढना पड़ता है। जैसे आजकल अखबारों में न्यूज़ आपको ढूंढनी पड़ती है, लेंस लगा के भैया ये न्यूज़ है शायद से, क्योंकि चारों तरफ ऐड आता है।
वैसे।
बट एनीवे ये कुछ ऐड होते हैं।
तो हम वो ही ऐड यूट्यूब पे भी होते हैं, यहाँ पे भी दो तरीके के होते हैं।
अब जो यूट्यूब या डिजिटल वर्ल्ड में भी वही एड्स आ रहे हैं। हाँ।
एक जो आप देखते हो जिसको आप स्किप कर सकते हो, जो यूट्यूब प्ले कर रहा है, फिर आप वीडियो देखते हो, वो वीडियो ऐड है या एडिटोरियल है, ये आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं मोटा मोटी।
हम्म ये बात है।
ठीक है, जो यूट्यूब प्ले कर रहा है वो तो ऐड ही है, लेकिन हम जो वीडियो बना रहे हैं क्या वो ऐड है या एडिटोरियल है या मतलब रिव्यू है, क्या है क्या वो, उसकी बात कर रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
तो बताइए सर, ये ऐड के बारे में क्या सबसे पहले, मतलब पहली चीज़ तो ये क्यों करते हैं लोग?
अब पेड वीडियोस, देखिए, अब देखिए पेड वीडियोस ऐसा नहीं कि सिर्फ इंडिया में होते हैं, ग्लोबली भी होते हैं।
हाँ। हम्म।
और बाहर एक अच्छी चीज़ है, बाहर के creators में एक सर्टन गाइडलाइंस गाइडलाइंस हमारे पर भी, जिसके बारे में आगे हम बात करने वाले ए एस सी आई गाइडलाइंस की, तो वो एक क्लियर कट बोल देते हैं कि ये वाला प्रोडक्ट मुझे इस ब्रांड ने भेजा है और मैं आज इसके बारे में बात करूंगा।
हम्म। हम्म।
ठीक है, कई बार वो ये बोल देते हैं कि it will be an honest review, और कई बार ये बोलते हैं ये ब्रांड के साथ में कोलैबोरेट करके मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, तो उसके अंदर ऑफकोर्स वो ऑनेस्ट ओपिनियन ना आके उसके बारे में इन्फॉर्मेशन ज़्यादा आती है।
हम्म। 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 हम्म।
सेम चीज़ इंडिया में भी होती है, बट इंडिया में एक मतलब चाहे मार्केटिंग एजेंसीज हों या मार्केटिंग डिपार्टमेंट्स हो डिफरेंट कंपनीज के, स्पेशली अगर मैं automobile ब्रांड्स के बारे में जानते हैं तो उसके बारे में बात करें तो वो चाहते नहीं हैं कि आप रिवील करो।
हम्म। हम्म।
अब मैं टेक पे तो जाऊंगा नहीं, क्योंकि टेक में तो ऑलमोस्ट हर चीज़ पेड होती है।
हम्म।
वीडियो बनाने के भी पैसे होते हैं, आप बेसिक रिव्यू कर रहे हो उसके भी पैसे होते हैं।
हम्म।
अब वो पैसे रिव्यू बनाने के पैसे दिए हैं तो कितना रिव्यू होगा वो अलग बात है, बट कुछ कुछ उनमें भी ऑनेस्ट लोग होंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी हम बात कर रहे हैं कि आ, इसकी ज़रूरत क्या है। अब देखिए ज़रूरत है अगर आप अकेले आ, चल रहे हो, एकला चालो रे टाइप्स हो आप, तो आपको आप हो सकता है आपके व्यूज़ ठीक ठाक आ रहे हो, तो आप गूगल एडसेंस रेवेन्यू से भी काम चला सकते
हम्म। हम्म। हम्म गूगल एडसेंस रेवेन्यू क्या है, जब हम यूट्यूब पे वीडियो डाल रहे हैं और वो जो ऐड आ रहा है, गूगल एक सर्टन परसेंटेज उसका क्रिएटर को दे देता है।
हैं। राइट
जैसे मान लो ये आदमी ऐड लगवा रहा है, बीच में यूट्यूब है और मैं वीडियो डाल रहा हूँ, मेरे वीडियो पे इनका ऐड आया, तो इन्होंने अगर यूट्यूब को सौ रुपये दिए तो यूट्यूब उसमें से पचपन मुझे दे देगा, पैंतालीस खुद रख लेगा।
राइट
अगर मेरे जैसे बंदे का काम वैसे ही रेवेन्यू से चल रहा है तो मुझे स्पॉन्सर्ड वीडियो करने की ज़रूरत ही नहीं होती है मोस्ट लाइकली।
hmm hmm
जैसा कि मैं अपने केस में बताता हूँ, 2019 तक मैं करता आ रहा था। 2019 तक मैं और निखिल दो जनों की टीम थी। मैं वीडियो वीडियो सब कर लेता था, निखिल आर्टिकल वार्टिकल सब कर लेता था। हम दोनों की ज़रूरत की सारी चीज़ें हो जाती थी उसी पैसों से। अब वो जब मुझे लोग कहने लगे कि क्वालिटी बेटर करो, मुझे लोग कहने लगे कि भैया आप वीडियोस और डालो, जब मुझे कहने लगे कि आप बाहर जाके शूट करो, चार पांच कैमरा से शूट करो, तब बात आती है कि अब मुझे पैसा डालना पड़ेगा और पैसा वापस भी निकालना पड़ेगा।
राइट करेक्ट
तो वहाँ पे जो पैसा डालना है इनिशियली वो आएगा कहाँ से? तो वो स्पॉन्सर डील से आता है, मल्टीपल वेज में आती है।
एग्जैक्टली तो वो आता है स्पॉन्सर्ड डील से, और स्पॉन्सर्ड डील्स भी हाँ अलग अलग तरीके की हो सकती है। कोई इंटीग्रेशन हो सकता है, एक छोटा सा पार्ट वीडियो का जिसमें आप तीस सेकंड या चालीस सेकंड के लिए किसी प्रोडक्ट के बारे में बोल रहे हो। हो सकता है वो रेलेवेंट भी हो इंडस्ट्री से, हो सकता है वो कंप्लीटली इररेलेवेंट भी हो। मोस्ट केसेस में इररेलेवेंट होता है। जैसे मान लीजिए कोई मोबाइल ब्रांड आया, बोले कि भैया आप अपना वीडियो कर रहे हो, साथ में हमारे मोबाइल के कुछ दो चार पाँच शॉट लगा देना और दिखा देना this was shot on this video और ये इस वीडियो जो स्पॉन्सर किया है वो इस ब्रांड ने किया है।
हम्म।
फिर एक होता है कि कंप्लीटली पूरा वीडियो ही स्पॉन्सर्ड है और ऐसे वीडियोस भी होते आए हैं और सिर्फ हमारी इंडस्ट्री में नहीं, सभी इंडस्ट्रीज में अक्रॉस इंडस्ट्रीज ऐसे तरीके के वीडियोस होते आए हैं।
पूरा वीडियो ही स्पॉन्सर्ड। और I think हम दोनों ने भी दोनों तरीके के वीडियोस किए हैं। जहाँ आपने किया इंटीग्रेशन किया है, कम किया।
राइट, इंटीग्रेशन किया है मैंने, कम किया है बट किया है मैंने।
मैंने इंटीग्रेशन भी किए हैं, मैंने डेडिकेटेडली कंप्लीटली स्पॉन्सर्ड वीडियोस भी किए हैं। और मोस्टली जनता जो मुझे जानती है, जो इनको जानती है, वो क्लियरली डिस्टिंग्विश भी कर पाती है। कैसे उनको पता नहीं चल जाता कि ये पेड है, लिखा होता है। यूजुअली हम किसी न किसी तरीके से लिखते हैं।
Exactly,
अब किस तरीके से लिखा जा रहा है उस पर भी अभी हम आगे बात करते हैं कि क्या क्राइटेरिया होता है, क्या लिखना होता है स्पॉन्सर्ड वीडियोस पे।
correct,
क्योंकि जो यूट्यूब का फीचर है, जैसे ऊपर हम डाल पाते हैं includes paid promotion, उसमें भी एक झोल है, उसकी भी बात करेंगे हम।
includes paid promotion,
तो स्पॉन्सर्ड वीडियोस हमने किए हैं, डिक्लेयर भी करना होता है। ये सैंटिटी जो है बहुत कम लोगों में है। ये बाहर वाले लोग कर देते हैं कि हाँ भैया ठीक है sponsored है तो कर दिया, क्योंकि वहाँ जनता एक्सेप्ट करती है।
right राइट, ये भी एक बहुत बड़ा एंगल है।
हमारे यहाँ दो प्रॉब्लम है, आ, उनकी बात करते हैं। मुद्दा ये है कि सर आ, क्यों कोई बंदा स्पॉन्सर्ड वीडियोस कर रहा है वो तो हमने बता दिया, वो डिक्लेयर क्यों नहीं करता कि मैंने ये स्पॉन्सर्ड किया है?
राइट, दो रीजन है I think. एक तो आ, ये कि जनता उस वीडियो को कैसे एक्सेप्ट करेगी, उस चैनल की या पेज की क्या इमेज जाएगी, इमेज के हिसाब से भी लोग देखते हैं कि यार मैं लिख दूं कि मैं स्पॉन्सर्ड कर रहा हूं या पेड कर रहा हूं तो हो सकता है कि लोग इसको थोड़ा सा सेट बैक के जैसे ले और बोले कि यार ये तो पैसे लेकर वीडियोस बनाता है।
I think, और दूसरा रीज़न क्या था? हम्म,
आ, दूसरा रीज़न I think मैंने दोनों बता दिए कि एक तो ब्रांड, हाँ, और एक मैं एक एक और चीज़ है कि कई बार आ, जो ब्रांड ब्रांड्स हैं वो तो चाहेंगे कि आप पेड वीडियोस करो, मत बताओ उसको, ऐसे पुश करो जैसे एडिटोरियल है, और उनके लिए तो अच्छा ही अच्छा है।
एक में मिक्स करके बता दिया आपने। हम्म, हाँ। हम्म, अब होता क्या है ना कि यूट्यूब पे मोस्टली देखो ये प्रॉब्लम मैं ये नहीं कहूँगा इंडियंस की ही प्रॉब्लम है, इन जनरल हमें ऐसा लगता है कि मुझे भी लगता था ऑनेस्टली कि अगर आप यूट्यूब पे वीडियो डाल रहे हो तो आप ऐड मत करो, आप, आप चैरिटी करो, आप जो है खुद से सारी मेहनत करो, कैमरे वैमरे खरीदो, सब कुछ करो और उसके बाद में एकदम ऑनेस्ट रिव्यू दो।
हम्म हम्म
आपको मेरे को vikas yogi का प्रोडक्ट पसंद आया है या नहीं आया है, मैं गाली भी दूंगा उस प्रोडक्ट को, मैं उसके बारे में अच्छा भी बोलूँगा, सब करूँगा, शूट भी मैं ही करूँगा, मैं पूरा दिन डेडिकेट भी उसमें करूँगा, लेकिन मैं उससे पैसे नहीं कमाऊँ। ये जनता चाहती है आमतौर पर, जो कि पॉसिबल नहीं है। अब धीरे धीरे चीज़ें चेंज हो गई, ओवर the time लोगों ने इवॉल्व हो गए, उन्हें लगा कि हाँ भैया ये भी काम ही कर रहा है बैठ के, काइंड ऑफ ये हमारा बिजनेस है एक तरीके से। जो यूट्यूब मैं कर रहा हूँ, जो वेबसाइट और यूट्यूब ये कर रहे हैं, it is a business, legit business है। दोनों की प्राइवेट लिमिटेड कंपनी रजिस्टर्ड है हमारी, हम गवर्नमेंट को टैक्स देते हैं और <laughs> टैक्स भी ढंग का जाता है।
करेक्ट, टैक्स टैक्स दे रहे हैं, बिल्कुल।
तो यहाँ पे सीन ये है कि आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी कि ये एक तरीके का बिजनेस है, हमें भी सर्वाइव करना है, हमारे अंडर भी एम्प्लॉयज़ हैं, हमारे ऊपर भी हो सकते हैं, सबको सर्वाइव जो है वो करना है तो पैसा का फ्लो तो आएगा।
हम्म।
अब वो पैसे का फ्लो ऑनेस्टली आ रहा है या नहीं आ रहा है उसका एक मुद्दा है।
बात, हाँ, बात वो भी नहीं है। I think मेरे को लगता है कि एक बहुत अच्छी खासी परसेंटेज इंडिया में भी है जो अंडरस्टैंड करती है कि पेड वीडियोस होते हैं, स्पॉन्सर्ड वीडियोस होते हैं।
हम्म हम्म
दिक्कत एथिक्स की है और वो दिक्कत मुझे भी है, despite the fact that I do branded content, but मैं, मैंने आप मेरे चैनल पर उठा के देखोगे जितना भी ब्रांडेड कंटेंट मैंने आज तक किए हैं तो वहाँ क्लियरली टाइटल में मैंने लिखा होगा या वीडियो एकदम स्टार्ट होगा तो in association with this and this brand होगा, वीडियो एंड होगा तो वो मेंशन होगा, तो एकदम क्लियर कट मेंशन एक होता है।
हम्म hmm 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 हम्म हम्म
तो according to me that is an ethical practice, क्योंकि आपने जो ऑडियंस बनाई है या जिनका प्यार आपने पाया है तो आपकी जिम्मेदारी बनती है, एक आपकी मॉरल ड्यूटी है कि आप उनको बताओ कि बॉस इस चीज़ के लिए मुझे पैसे दिए गए हैं, and that's the way you know at least the content industry should operate.
Hmm
Yes it's a business, but I think हमारी जिम्मेदारी थोड़ी ज़्यादा हो जाती है।
हम्म हम्म हम्म
हम कोई मोबाइल नहीं बेच रहे हैं, मोबाइल के लिए इन्फ्लुएंस नहीं कर रहे हैं जो आदमी बीस तीस हज़ार चालीस हज़ार रुपये खर्च कर रहा है। यहाँ पे बात शुरुआत ही सात लाख रुपए से हो रही है। आज की तारीख में बात करो तो ऑल्टो के टेन का टॉप एंड वेरिएंट सात लाख रुपए का आता है।
हम्म हम्म। अब जब आपने टेक इंडस्ट्री की पहले बात की थी, एक प्रॉब्लम टेक इंडस्ट्री में है। मैं एक्चुअली आया हूँ उस साइड से, मैंने पहले टेक और टेलीकॉम के बारे में बहुत लिखा है। उस टाइम वीडियोज़ नहीं करता था मैं इतनी, बट लिखता तो था।
हम्म। हम्म।
वहाँ पे क्या सीन होता है वीडियोज़ के साथ में कि भैया अगर कोई नया फ़ोन लॉन्च हुआ है तो प्लीज़ आप उसको चैनल पे डाल दो, आप अपने ऑनेस्ट ओपिनियन इसमें शेयर कर दो, लेकिन पैसे ले लो हमसे, इसका वीडियो डालने के लिए पैसे ले लो, प्रोडक्शन फीस ले लो।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं आज तक तो समझ नहीं पाया हूँ कि ये चीज़ कैसे ऑनेस्ट हो सकती है, मतलब मुझे नहीं समझ में आ गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं एक फ़ोन का रिव्यू करके उसको कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय करना चाहता हूँ, बोलना चाहता हूँ भैया ये कोई काम का नहीं है फ़ोन, क्या मुझे अभी भी कंपनी पैसा देगी कि भैया आप अपने चैनल पे फीचर कर दो? I don't think इतनी बेवकूफ़ कोई कंपनी है।
hmm.
तो ये एक तरीके का ऐसा सिस्टम है जो हमें तो समझ नहीं आ रहा है, बट टेक creators हमेशा कहते हैं कि अगर आप किसी गाड़ी को फीचर कर रहे हो, कंपनी से पैसा मांगो because आप उसको शूट कर रहे हो, आप मेहनत कर रहे हो। वेल एज हमारा पर्सपेक्टिव ये है कि भैया अगर हम किसी गाड़ी को ऑनेस्टली शूट कर रहे हैं, अच्छी बुरी चीज़ें उसके बारे में बता रहे हैं, तो उस चीज़ के लिए हम ब्रांड से पैसा ले नहीं सकते हैं, क्योंकि जहाँ पैसा इन्वॉल्व हो जाता है वहाँ ब्रांड के पास अथॉरिटी चली जाती है, वो हमें कुछ ना कुछ चीज़ें कह सकते हैं, ये हटा दो, ये काट दो, ये मत डालो, या ये किया तो हम आगे से ये नहीं करेंगे, सो एंड सो चीज़ें आती है।
Right. हम्म। Right.
तो ये अब प्रॉब्लम इन क्या हमारे automobile इंडस्ट्री में है ये प्रॉब्लम कि लोग स्पॉन्सर्ड वीडियो करते हैं और कहते नहीं है?
बिल्कुल है।
वेल है <laughs> बिल्कुल है, काफ़ी एविडेंट है।
हाँ। बहुत सारे हैं इनफैक्ट।
टॉप चैनल्स के साथ में हैं जो टॉप कहे जाते हैं और देश का नंबर वन हिंदी में या जैसे में भी है।
हम्म, देश का नंबर वन चैनल automobile, हाँ हाँ।
अब मैं आपको बताता हूँ कुछ चीज़ें कि डिक्लेयर कैसे करते हैं। सबसे पहले अपना वो एजेंसी का नाम क्या है, एडवर्टाइजमेंट वाली मैं नाम भूल A S C I A S C I the advertising standards council of India 1985 something से एजेंसी है जो कि मल्टीपल तरीके से बताती है कि कैसे एड्स होने चाहिए।
A S S standard council of India
फिर उनको रियलाइज़ हुआ कि डिजिटल क्रिएटर जब से आए हैं तो हमें ये भी समझाना पड़ेगा कि भैया आप बताओ तो सही है ऐड है, क्योंकि यार तो बता ही नहीं रहे ऐड है।
right.
तो उन्होंने और गाइडलाइन लगाई। अब ये गवर्नमेंट एजेंसी नहीं है, कोई सरकारी दफ्तर नहीं है ये, यहाँ पे गवर, लेकिन फिर भी इनकी अथॉरिटी क्यों है उसकी बात कर लेते हैं।
right
गवर्नमेंट ने मल्टीपल टाइम साइट किया है कि भैया हम ये इतनी सारी चीज़ें नहीं देख सकते, एक काम करो वो ए एस सी आई करके जो काउंसिल है उन्होंने क्या बोला है हम वो मानेंगे। तो गवर्नमेंट भी उनकी ऑलमोस्ट सारी चीज़ें मानती है कि भैया ये जो कह रहे हैं वो हमें इम्प्लीमेंट करना है।
करेक्ट
उन्होंने कहा कि कुछ वर्ड्स हैं, सर्टेन वर्ड्स हैं कि आप डाल दो in sponsored, sponsored video, includes paid promotion, in collaboration, branded content या in sponsored collaboration, advertorial, ad, ऐसे बहुत सारे वर्ड उन्होंने बताए हुए हैं कि प्लीज़ ये कहीं ना कहीं यूज़ करो अपनी वीडियो में या अपने पोस्ट में या अपने आर्टिकल में, चलना चाहिए।
advertorial whatever whatever और प्रॉपरली पता चलने चाहिए।
ऐसा नहीं कि वो आपने ऐसी जगह लिखा है कि दिख ही नहीं रहा है।
आपने हैशटैग में टिका दिया उसको कोई मतलब नहीं है।
हाँ, तो वो बोले कि नीचे कहीं एकदम घुसा हुआ उसका मतलब नहीं है।
डिस्क्रिप्शन में हो कहीं हो कोने में हल्का सा कुछ लिखा हुआ आ जाए ऐसा नहीं।
And also it should not be editable. जो मैं बोलता हूँ यूट्यूब का जो इंक्लूड्स पेड प्रमोशन का ऊपर आता है टैग, उसके लिए कई लोग बोलते हैं कि आपने, जैसे मेरी वीडियो में होता है, मैं उसका कई बार इस्तेमाल नहीं करता वो इंक्लूड पेड प्रमोशन का। मुझे लोग बोलते हैं आपने तो डाला ही नहीं इंक्लूड पेड प्रमोशन। प्रॉब्लम ये है कि अगर मैं दो साल बाद की कोई वीडियो में भी इंक्लूड पेड प्रमोशन डालूं तो डल जाएगा, और मैं हटाना चाहूँ तो हट जाएगा। सो दैट इज़ टेम्परेरी, वो वीडियो का पार्ट नहीं है। Rather than it should be a part of the video entirely. अगर आपने पूरा वीडियो स्पॉन्सर्ड है तो पूरे वीडियो में बीच में कहीं लिखाना चाहिए जो एडिट ना हो।
बिल्कुल। बिल्कुल पाँच साल बाद भी देख रहे हो तो पता होना चाहिए कि ये ऐड ही था।
हाँ, और मैं चलो मान लो आज मैंने वीडियो डाला एक, और उस वीडियो में जो है मैंने हटा लगाया नहीं इंक्लूड पेड प्रमोशन, मेरे व्यूज़ आ गए इनिशियली। अभी ये भी बात करते हैं कि क्यों नहीं लगाते लोग, तो व्यूज़ आ गए इनिशियली सारे के सारे, और फिर मैंने बाद में एक दो तीन दिन बाद में डाल दिया इंक्लूड पेड प्रमोशन। फिर मैं बोलता हूँ देखो मैं तो डालता हूँ, मैं तो डिक्लेयर करता हूँ।
राइट एक एक ऐसी लड़ाई हमारी आ, बीच में हुई भी थी।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल, कई creators के साथ में हो जाती है।
आ, हाँ कई creators के साथ में हुई थी कि भैया ये इंक्लूड्स पेड प्रमोशन और like I keep the screenshots of everybody क्योंकि यूजुअली क्या होता है हमें कैसे पता होता है कि ये पेड है या नहीं है? क्योंकि देखिए हम एक इंडस्ट्री में ऑपरेट करते हैं वो सेम एडवर्टाइजिंग एजेंसी है या सेम मार्केटिंग के लोग हैं जो हमें भी अप्रोच करते हैं किसी न किसी चैनल से और सेम आइडिया पिच करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब वो सेम आइडिया पिच किया हुआ जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने आई थिंक टिगोर किया था।
हम्म।
टिगोर ईवी राइट तो टिगोर ईवी का वीडियो हमें बनाने के लिए एजेंसी के थ्रू आया टाटा मोटर्स की एजेंसी के थ्रू आया और उन्होंने बोले कि ये वीडियो बना दीजिए।
टिगोर ईवी, ईवी, हाँ,
हमने बोला कि ठीक है हम दोनों ने वो वीडियो किया था और भी दो तीन लोगों ने वो वीडियो किया था।
हम दोनों ने किया था वो वीडियो। हम्म।
आप सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा।
हम्म।
अब हम दोनों ने मतलब अब तो मैं इंक्लूड पेड प्रमोशन जो जो भी जहाँ जहाँ अनाउंस हो सकता है I make sure I enable everything मैं टाइटल में लिखूंगा मैं इंक्लूड पेड प्रमोशन लगा दूंगा मैं वीडियो के अंदर लिख दूंगा।
हम्म।
I I take care of all of those things क्योंकि मेरे को ना आप लोगों को डिसीव नहीं करना।
हम्म। हम्म।
And I am sure Gagan के केस में भी यही है क्योंकि गगन को मैं क्लोजली वॉच आउट करता हूँ।
हम्म। सी दी ऑनेस्टली हम दोनों एक दूसरे को अच्छे से जानते हैं, तो मैं ये भी बता दूं, हमारे पास में कोई बैकअप बिजनेस है नहीं वैसे। तो the day we lose the trust जो आपके और हमारे बीच में है कि भैया ये बिकाऊ आदमी है, इसको हटाओ, जिस दिन वो सीन हो जाता है, जिस दिन मैं वो चीज़ करने लग जाता हूँ, मेरे पास कुछ नहीं है भाई साहब।
राइट हम्म। हम्म।
और मैं अभी इतना बूढ़ा हुआ नहीं हूँ कि मेरे को पाँच छः साल और जीना है, मैं मर जाऊँ उसके बाद में। मेरे पास लंबी लाइफ पड़ी है, इनके पास भी लंबी लाइफ पड़ी है आगे।
सही बात सही बात है। तो हम वो टिगोर वाले वीडियो की बात कर रहे थे, तो हम लोग के पास में वो प्रमोशन आया और हमने क्लियरली मेंशन कर दिया उसको, जहाँ जहाँ मेंशन हो सकता पूरा मेंशन कर दिया।
हाँ। हम्म। हम्म।
There were और I think two three more creators जिनके पास में गया and they didn't mention it.
Hmm.
They उन्होंने ऐसे परोसा उसको जैसे कि वो जेन्युइन तरीके से किया गया है, जबकि हमें पता है कि सेम एजेंसी से जा रहा है, सेम सोर्स से जा रहा है, तो वो पेड ही है, बट उन्होंने मेंशन नहीं किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
And when you point out, तो समटाइम्स ये क्या है, जैसे उन्होंने बोला कि वो एडिटेबल है, तो वो बाद में जाके इंक्लूड्स पेड प्रमोशन कई बार डाल देते हैं, but I still have a pool of videos जिसमें क्लियरली मेंशन नहीं किया गया है, और ये हमारी सबसे बड़ी दिक्कत है।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। ये और ये प्रॉब्लम क्यों है ये भी मैं बताता हूँ। लोग क्यों नहीं डालते हैं, उनको ये लगता है कि अगर हम आउटराइट डाल देंगे कि भैया ये स्पॉन्सर्ड वीडियो है तो एक उस पर व्यूज़ कमाएंगे। व्यूज़ कमाने से क्या होता है, जिस एडवर्टाइजमेंट के लिए पैसे मिले हैं, जिस कंपनी ने पैसे दिए, वो बोलेंगे अरे सर आपके तो व्यूज़ ही नहीं आते। और उसके बाद में दूसरी चीज़ ये है कि जनता याद रखती है कि भैया आपने देखो स्पॉन्सर्ड किया था, और फिर वो ये सोचती है कि आप अगला वीडियो भी इस कंपनी का स्पॉन्सर्ड ही करते हो, आप तो इनके साथ पेड करते हो, तो हम आप तो वो नहीं करेंगे। तो दो जगह चेंजेस की रिक्वायरमेंट है।
Right.
एक चेंजेस की रिक्वायरमेंट आप लोगों में है, जहाँ पे आप देखते हो कि किसी ने लिखा है स्पॉन्सर्ड कोलैबोरेशन, तो वहाँ पे आप ये मत सोचा करो कि अच्छा ये तो पैसे लेता है भाई साहब, ये तो सब वीडियो में पैसे लेता है। In fact you should appreciate the honesty कि उस बंदे ने डाला है कि ये स्पॉन्सर्ड है या ये इन एसोसिएशन है, इन कोलैबोरेशन है, उस बंदे ने डाल दिया, क्लियरली बता दिया कि भैया इसके लिए मैंने पैसे लिए हैं।
राइट
और अगर वो वीडियो अच्छा है तो आप उसको पूरा देख के अप्रिशिएट कर सकते हो। कई बार ऐड भी देखते हो ना आप, नॉस्टैल्जिक हो गए पुराने पुराने कि यार वो क्या ऐड बनाया था, वो मज़ा आता है मुझे, देखते तो वही ना वो। तो एक रीज़न तो वही है। दूसरा रीज़न ब्रांड को हम समझाते हैं कभी कभार, मोस्टली ब्रांड समझ भी जाते हैं, apart from a few brands जिनके साथ ये प्रॉब्लम है, जहाँ पे
हाँ। नहीं, हमने इनफैक्ट एक ब्रांड को तो बहुत ज़्यादा परसू किया क्योंकि ये और वो ए एस सी आई गाइडलाइंस को फॉलो करने वाले ग्रुप में से हैं।
I tell you, ASCI जो है वो काउंसिल है, तो कई एडवर्टाइजर भी उसका पार्ट है। जैसे कि अगर आप बात करो automobile में तो टाटा मोटर्स उसका पार्ट है।
हम्म।
वो बोलते हैं कि भैया हम फॉलो करेंगे सारे के सारे जो स्टैंडर्ड्स होते हैं automobile के। हालांकि ऐसा नहीं है कि अब ASCI Tata Motors उसका पार्ट है तो टाटा मोटर्स पे कोई एक्शन नहीं होगा। ऐसा कई बार हुआ है कि उन्होंने टाटा मोटर्स को भी गाइड किया कि भैया आपका ऐड गलत है, इसको हटाओ।
हम्म।
And the same ASCI keep on saying कि स्पॉन्सर्ड कोलैबोरेशन या ऐसी चीज़ें डालो। येट कई automobile इंडस्ट्री के बंदे हैं जो टाटा मोटर्स के साथ में ही काम करते हैं और कभी भी डिक्लेयर नहीं करते कि हमने ये स्पॉन्सर्ड वीडियो किया है।
और उस केस में मेरा पर्सनल जो ओपिनियन है वो ये कि as a brand, be Tata Motors और महिंद्रा और what ever the brand is, उस ब्रांड की भी जिम्मेदारी बनती है कि अगर आप किसी के साथ में पेड कोलैबोरेशन कर रहे हो, at least ask the guy to stick to the ASCI guidelines since you are part of it.
जो भी ब्रांड करता हूँ। हाँ। hmm. हम्म।
आप एक तरीके से बोल रहे हो कि हम ये गाइडलाइंस फॉलो करते हैं, फॉलो करवाएंगे, और आप ही जिन बंदों के साथ में काम कर रहे हो उनको नहीं बोल रहे हो ये चीज़ करने के लिए, तो वो अनएथिकल है, एक अनएथिकल प्रैक्टिस है ऑफकोर्स।
हम्म। हम्म।
तो I think मेरे हिसाब से जैसे कि गगन ने कहा, एक तो आपको समझने की ज़रूरत है कि अगर आप ओपनली, जब अगर कोई बंदा क्लियरली मेंशन कर रहा है तो आपको एटलीस्ट उसकी ऑनेस्टी देखनी चाहिए, because that is the most important part.
हम्म।
हमारे रिलेशनशिप क्या है? I am a content creator, Gagan is a content creator, you guys are viewers, we are creating content for you, we are build, we are trying to build the trust जो हम करने की कोशिश कर रहे हैं।
hmm. हम्म।
तो उस ट्रस्ट में ये भी आता है कि जो भी हो वो साफ हो, वो क्लियर हो, उसमें क्रिस्टल क्लैरिटी हो।
हम्म। हम्म। एक चीज़ और मैं यहाँ पे क्लियर करता हूँ, कई बार ऐसा होता है लोग बोलते हैं कि आपने इस वीडियो में ये चीज़ नहीं बोली, आपने पैसे ले लिए, आपने ये कर दिया, किसी और ब्रांड ने पैसे दे दिए। देखो एक चीज़ होता है कि अगर हम कोई वीडियो कर रहे हैं तो ऐसा ज़रूरी नहीं कि हम सारी चीज़ें ही बोलते हैं उस वीडियो में, कई बार कुछ चीज़ें छूट जाती है, दिमाग में नहीं आती है, या हमें लगता है शायद ये चीज़ हम कंफर्म नहीं कर पा रहे हैं।
Right, of course, या या हम्म
जैसे कि फॉर एग्जांपल स्कॉर्पियो एन जब लॉन्च हुई थी तो हम एक गाड़ी, हम दो गाड़ी थी, मतलब एक ये गाड़ी इनके पास में थी, एक मेरे पास में थी, और मैं हम इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि हम दोनों, अ, पुणे, अ, लोनावाला से यहाँ तक गाड़ियाँ साथ लेके आए थे, तो हमने बदल बदल के गाड़ी चलाई थी।
हम्म जयपुर तक, मतलब लोनावाला से जयपुर की बात हो रही है।
तो हम जब आ रहे थे तो हमारी किसी एक गाड़ी में स्टीयरिंग में हल्का सा इशू था, रिमेंबर, हमने गाड़ी चेंज करवाई।
हम्म है, करेक्ट करेक्ट करेक्ट।
वो वीडियो में, फर्स्ट वीडियो में मैंने नहीं बोला था क्योंकि मुझे लगा एक ही गाड़ी में अब तक वो प्रॉब्लम I, I can not really make sure कि ये सारी गाड़ियों में प्रॉब्लम है।
हम्म
लेकिन वो जब दोबारा दूसरी गाड़ी में भी आई तो हमने उसके बारे में बात की।
हम्म हम्म या
तो ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपको लग रहा हो कि ये पॉइंट आएगा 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 और वो नहीं आया तो इसका मतलब स्पॉन्सर्ड वीडियो हो गया है या किसी राइवल कंपनी ने <laughs> पैसे दे दिए।
हम्म
इस पर थोड़ा क्लैरिटी लाओ कि दूसरी ब्रांड पैसे कैसे देती है कैसे नहीं देती।
हाँ <clears throat> तो यूजुअली मतलब ये आपका ही परसेप्शन है कि जैसे कई बार comparison videos, mainly comparison videos में ऐसा होता है, या कई बार आप कोई भी एक एक स्टैंड वीडियो भी करते हो, रेफरेंस के तौर पर उस uh, का जो डायरेक्ट राइवल होगा उसकी बात करते हो आप, तो आपको लगता है कई बार कि ये कंपैरिजन है और इसमें से मेरा जनरली ऐसा मानना है कि मैं सबको खुश करने के लिए वीडियोज़ नहीं बनाता।
हम्म।
Honestly that's how I am. मेरे को, मैं प्रोडक्ट देख रहा हूँ, प्रोडक्ट में मुझे कोई चीज़ पसंद आ रही है, आई से इट, नहीं पसंद आ रही है आई ओपनली से इट. दूसरे प्रोडक्ट के बारे में भी ऐसा ही होगा। और लास्ट में फिर मैं कंक्लूड करके बोलता हूँ कि इन दोनों में से I think I choose this one. I will not say कि आप ये चुनो और आप ये चुनो और आप ये चुनो और आप ये चुनो, तो सब चुनो और सबको खुश रखो, मेरा काम वो है नहीं।
hmm. हाँ।
तो जब कंपैरिजन वीडियोस होते हैं, say for example Tata Nexon versus Maruti Brezza जैसे हमने किया, तो हाँ मारुति विटारा ब्रेजा मैंने किया, तो मैंने लास्ट में मैंने बोला कि I think a more sensible product would be a Maruti Suzuki Brezza, ये मैंने बोला।
हम्म, अच्छा एग्जाम्पल है, हाँ आपने किया भी है, हाँ, हाँ। हम्म।
बोलते ही तो अब वो एक फ़ैन आर्मी होती है, वो फ़ैन आर्मी भी होती है, कई बार वो चीज़ें मैनेज्ड भी होती हैं, तो आके बोलते हैं भैया तूने पैसा खाया मारुति, तूने पैसा खाया मारुति, तूने पैसा खाया।
हाँ, हाँ।
बट बहुत सारी चीज़ों में मैंने उस ब्रांड, उसी वीडियो में मारुति को क्रिटिसाइज़ किया है मर्सिलेसली।
हम्म।
और मैं मतलब आई अपने मुंह से बड़ी बात नहीं करनी चाहिए, बट हम मैंने हाँ एग्जैक्टली, तो कुछ भी प्रोडक्ट आया हो मारुति का, जिमनी भी आया होगा, तो उसमें इतनी कमियां आ, मतलब क्लियरली बोल देना तो वो हमेशा से रहा है और उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, because that's my job, it is my job.
हमारे मुंह पे फिल्टर नहीं है बेसिकली, ये कह रहे हैं कि कुछ भी निकल जाता है। But do brands pay to bitch about other, sorry English निकल गई, क्या ब्रांड पैसे देगा कोई कि आप दूसरी कंपनी की बुराई करो?
हाँ एग्जैक्टली, ऐसा ऐसा जहाँ तक मेरे को अपने एक्सपीरियंस का याद है कि I remember there was one brand, I think it was M G और ह्यूंडई, I think इन दोनों में से कोई एक ब्रांड था या दोनों भी थे।
हम्म, क्या कौन सा इंसिडेंट बता रहे हो आप?
मैं बता रहा हूँ, कंपैरिजन वीडियो पिच किया था उन्होंने मेरे को। उन्होंने मेरे को बोला कि ये प्रोडक्ट है हमारा, इनफैक्ट वो कंपैरिजन वीडियो हुआ भी है, M G Hector versus Toyota Innova, right?
हाँ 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 हाँ, Innova, yes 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 yes, I remember.
Do you remember it? We we both we both got it,
I so एक चीज़ और, अपार्ट फ्रॉम the fact कि हम लोग आपस में मिलते हैं तो हमें काफ़ी चीज़ें पता है। जब कोई एजेंसी रीच आउट करती है तो बहुत सारे लोगों को रीच आउट करती है, तो हो सकता है जो चीज़ किसी ने मुझे बोला है कि आप ये करोगे, वो चीज़ सेम टाइम पे इनको भी बोला है।
right.
अब जो सबसे पहले सबसे सस्ते दाम पे एग्री कर जाए वो यूजुअली कर लेता है, या दो तीन लोगों से करवाते तो दो तीन लोग करवा लेते हैं। तो I think वो दोनों को आया था। और you are right, M G versus Innova या वर्सेस कुछ भी कर लो, ऐसे दो तीन गाड़ियाँ कुछ थी शायद।
हाँ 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 हाँ।
तो और वो एम जी की कोई एजेंसी से आया था। अच्छा, एक बार हर बार जब भी कोई ऐसा कंपैरिजन या ऐसे कोई चीज़ आती है, ज़रूरी नहीं ब्रांड्स उसमें डायरेक्टली इन्वॉल्व हो। पहले होता क्या है, कोई एक बीच में से बंदा उठता है और वो बोलता है कि यार ये अच्छा आइडिया होगा कि एम जी और इनोवा को कंपेयर किया जाए। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं एम जी को फ़ोन करता हूँ और मैं इधर से vikas yogi को फ़ोन करता हूँ। विकास को बोलता हूँ भाई करेगा क्या, कितने रुपए लगा? विकास ने बोला मैं सौ एन सौ रुपये लूँगा, पाँच रुपये लूँगा। इधर से उसने एम जी को फ़ोन किया कि एम जी को बोलता है भैया एम जी सात रुपये लगेंगे और एक बढ़िया वीडियो बन जाएगी। दो रुपये उस बंदे ने खुद ने रख लिए। कभी कभार ये बीच का बंदा ही हमें रीच आउट करता है, ब्रांड जो है वो एक्चुअली इन्वॉल्व नहीं होती है, but most of the cases में ब्रांड को पता होता है।
But brands know about it.
हाँ हाँ
अगर कुछ भी अगर प्रमोशन हो रहा है या पेड जा रहा है तो उनको पता होता है। तो हमें ये बोला गया कि so you can take an Innova and simply compare these two products, और of course M G is a better product and a lot of these big guys also did it.
हम्म हम्म
ठीक है, जो सत्तर परसेंट पेड और साठ परसेंट पेड वाले लोग भी थे उसके अंदर।
हाँ, ओ my गॉड, वो तो अलग ही सीन है, बताता हूँ उसके बारे में भी कभी।
हाँ <laughs> तो तो आ, उन्होंने भी किया और मैं शौक हो गया देख के कि लोगों ने हाँ कर दिया उस पर।
हाँ हम्म हम्म हम्म
मैंने ब्रांड को बोला कि यार मैं कंपैरिजन वीडियोस नहीं करता, आ, और पेड कंपैरिजन वीडियो तो मेरे थॉट प्रोसेस से बहुत बाहर है, इसलिए क्योंकि आज आप बोल रहे हो, कल को टोयोटा बोल रहे कि इनोवा बेटर है इससे।
हम्म हम्म
अब हाँ, अब हर प्रोडक्ट किसी न किसी एस्पेक्ट में दूसरे से बेटर हो ही गए ना।
कर दो वीडियो। इमेजिन the situation जहां पे विकास वो वीडियो कर ले और बोल दे कि Toyota Innova is not a good product अगर एमजी हेक्टर के साथ कंपेयर करो।
या
कल को टोयोटा पैसे दे दे, दो दिन बाद में वीडियो आता है कि भैया देखो MG Hector is not a good product अगर आप टोयोटा के मुकाबले देखो तो।
राइट राइट,
इस बंदे की क्या क्रेडिबिलिटी रहेगी उसके बाद में? कुछ खास रहेगा नहीं।
खत्म खत्म, टाटा।
बट <laughs> बट अगर ये बंदा सटली पहला वाला वीडियो कर ले, दूसरा वाला ना करे, पहले वाले में डिक्लेयर ही ना करे और आधे लोगों को पता ही ना चले और वो गलत इन्फ्लुएंस हो जाए, वो प्रॉब्लम है।
एग्जैक्टली। तो इन शॉर्ट ये है कि जैसे कंपैरिजन एक बार एक बार और किसी ब्रांड ने मेरे को अप्रोच किया था सेम चीज़ के लिए, मैंने क्लियरली उनको भी बोला था कि भैया ये कंपैरिजन वाले झोल में मेरे को दूर रखो। बोले कि यार बहुत सारे लोग कर रहे हैं, ऑलरेडी कर रहे हैं, ये लोग कर रहे हैं। मैंने बोला वो कर रहे होंगे यार, और मुझे नहीं करना, मतलब I I want to stay away from it.
हम्म। हम्म। Hmm.
And I am fortunate to share this podcast with the guy जो खुद उसने खुद ने भी ये चीज़ मेंटेन की है कि इन्होंने कंपैरिजन पेड वीडियोस नहीं किए हैं और जो भी पेड वीडियोस किए हैं एटलीस्ट उनका अनाउंसमेंट हुआ है, and that is the whole thing.
हम्म। And I don't know कैसे ये शुरू से रहा है। हाँ, हो सकता है मैंने बहुत लेट स्पॉन्सर्ड वीडियोस करना शुरू किया और 2019 से जब से मैं वीडियो कर रहा हूँ तब तो ये ए एस सी आई वी इतना कुछ स्ट्रॉन्ग भी नहीं था, मतलब हो था तो बहुत लंबे टाइम से, अपने को इन्फ्लुएंसर्स वगैरह में इतना वो नहीं था इनका।
Right right right
मैं मुझे तब भी लगता था फॉर्चुनेटली आई, हाँ मुझे पता ही क्यों आया मुझमें। मुझे याद है सबसे पहले मैंने मारुति सुजुकी ट्रू वैल्यू का एक कैंपेन किया था। I think ये बात है 2019 की स्टार्टिंग की। वो वीडियो लाइव गया था एक दो दिनों के लिए, फिर हटा दिया था क्योंकि कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, because मेरे मारुति के पुराने वीडियोस और थोड़ा सा Clash, हाँ थोड़ा क्लैश हो गया था, उनको लेट पता चला कि किस बंदे के साथ हम काम कर रहे हैं।
Maruti Suzuki. हाँ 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 हाँ।
बट उन्होंने मुझे बोला कि एक इंक्लूड पेड प्रमोशन करके आता है वो डालना, तो वो उनके गाइडलाइंस में है कि भैया मारुति का अगर कोई वीडियो करेगा तो वो लिखना वहाँ पे जरूरी होता है।
राइट।
ब्रांड ने ही फोर्स किया मुझे, तब मैंने उसके बारे में पढ़ा कि ये क्या होता है कैसे होता है, तो मुझे लगा हाँ मतलब बेसिकली यही तो बताना कि ये ऐड है, बता देंगे कहीं ना कहीं लिख के बता देंगे।
हाँ।
और फॉर्चुनेटली उसके बाद मैं हमेशा से ये फॉलो करता आया था कि कहीं ना कहीं मैं मेंशन करता ही हूँ वीडियो में, जो परमानेंटली उसका पार्ट रहे वीडियो का।
Right.
हालांकि कुछ brands कभी कभी
But that shows your, that shows your character as well. I think usually insecure <laughs> space में अगर आप हो, इनसिक्योर अगर आप हो, तो आपको लगता है कि यार जनता को क्या लगने लगा। मेरे को लगता है कि जनता को ऑनेस्टी पसंद है और हाँ हाँ हाँ, तो यही मुद्दे की बात थी।
हाँ, और धीरे धीरे पता भी चल जाता है जनता को। हम्म।
कुछ और टॉपिक्स पे?
नहीं, कुछ और टॉपिक्स भी हैं I think, जैसे हम बीच में डिस्कशन कर रहे थे कि uh, कौन डिक्लेयर कर रहा है कौन नहीं कर रहा है और जनता को क्या एक्शन लेना चाहिए।
हम्म हम्म
I think simple सी बात यह है कि अगर आपको लग रहा है कोई वीडियो स्पॉन्सर्ड है और उसमें नहीं लिखा हुआ है, probably you can just simply ask कि क्या ये स्पॉन्सर्ड है और आप लिखना भूल गए हो या आपने लिखना चाहते नहीं हो।
हम्म right.
Most of the cases में ऐसा होता है कि बंदे को जब लगता है चार पांच लोग ऐसे बात कर रहे हैं तो वो डर के मारे डिक्लेयर ही कर देता है।
Start asking the questions, honestly.
Start asking the question and and ask very politely.
Start asking the right questions, not just questions.
ऐसे मत बोला करो ए तू तो पेड वीडियो करता है दल्ले, तू ऐसे करता है। ऐसे करने पर क्या सामने वाला बंदा भी रिस्पॉन्ड नहीं करता है, तो वो प्रॉब्लम हो जाती है वहाँ पे आगे। स्टार्ट आस्किंग सिंपली, क्योंकि ये स्पेस जहाँ पे पैसा आपको खर्च करना है इवेंचुअली, मतलब गाड़ी आप ही खरीदोगे ना, वीडियो मेरे को तो वीडियो बनाना है, आपको खर्च करना है पैसा, तो तो वहाँ पे क्लैरिटी भी तो आपको ही लानी है ना।
Mm. Right, right, right.
तो प्यार से बोल के लोगों को पूछो एंड स्टार्ट मार्किंग पीपल जिनको आप ट्रस्ट नहीं करते। आपको लगता है यार ये बंदा तीन चार बार देख चुका हूँ मैं, ये स्पॉन्सर्ड कर रहा है और नहीं बात बन रही है, नहीं डिक्लेयर करता है, मैंने बोल के भी देख लिया,
और इस साल सिर्फ ये इसी ब्रांड को <laughs> एनुअल, तो एनुअल डील्स भी होती हैं बाय the way.
हाँ, और बहुत ज़्यादा ही कर रहा है, तो स्टार्ट mark those people.
हाँ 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 राइट।
हाँ उस पर भी आते हैं अभी हम, वो भी करते हैं, क्यों छोड़े अपन, हो गया बीस बाईस मिनट हो गए तो और बात करेंगे हम। तो स्टार्ट मार्किंग पीपल अगर आपको लगता है ये बंदा ऐसा है तो उसको देखना बंद कर दो। Do not go and comment और उसके साथ माथा फोड़ी मत करो। मतलब माथा फोड़ी राजस्थानी वर्ड हो गया, हिंदी वर्ड हुआ, समझते हैं ना सब, मतलब उसे माथा पच्ची ना करो और उसको जो है सिंपली इग्नोर कर दो आप।
नहीं सब मैं सब सब समझ में आ रहा हम्म।
वहाँ पे बंदा समझने लग जाता है थोड़ा टाइम बाद में कि व्यूअरशिप खत्म हो रही है भाई साहब।
हम्म हम्म।
हालांकि हमारे यहाँ टॉप creators अभी भी ये सोचते हैं तीन चार साल कमाओ और निकलो यहाँ से।
सही बात है।
और अनफॉर्चुनेटली इंडियन ब्रांड्स ही कुछ उनके साथ लगातार काम कर रहे हैं जो सोचते हैं हाँ मत कर डिक्लेयर, हम देख लेंगे जो भी है हमारा ये देश है। तो वो वाली प्रॉब्लम भी है हमारे साथ में यहाँ पे।
सही बात है। हमारी लॉबी स्ट्रांग है।
हमारी लॉबी स्ट्रॉन्ग है, हमने बहुत सारी चीज़ें की जो किसी को पता नहीं चली है।
राइट। <laughs>
एनीवे anyway, तो अब बात क्या कर रहे थे बीच में?
एनुअल डील्स की बात है तो एनुअल डील भी एक चीज़ है कि जैसे ब्रांड क्या होता है आपको पूरे साल भर के लिए बोल देता है कि भैया ये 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 आपके के आर एज होंगे।
हम्म इस साल आप ये बीस
<laughs> ठीक है, इस साल आप ये पंद्रह से बीस वीडियोस बनाना या बारह वीडियोस बनाना महीने के के हिसाब से पकड़ के देख लेते हैं और आपको करनी है।
हम्म हम्म हम्म
अब मैं अगर ये ऑफर लेकर गगन के पास जाता हूँ, से फॉर एग्जाम्पल कि एनुअल डील करनी है गगन भी आपके साथ में, आप मेरा एक मतलब हमारे मल्टीपल प्रोडक्ट्स आने वाले हैं इस साल, आप कुछ भी करके हमारे को हमेशा एक तो वीडियोस बनते रहेंगे हमारे और हमारे वीडियोस को प्रमोट करो, प्लस क्या कहते हैं हमारे जब वो लोगों को जब एडवाइस करो तो भी हमारे प्रोडक्ट्स को एडवाइस आप करो, ठीक है।
हम्म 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 हाँ एडवाइस करो। It's a very subtle deal by the way.
हम्म
और ये हम लोगों के लिए भी मुश्किल होता है आइडेंटिफाई करना कई बार कि क्या हो रहा है ये, क्योंकि जैसे इन्होंने बताया कि टिगोर ईवी का जो हमारे पास में कैंपेन आया था, तो वो एक कैंपेन आया, हम चार पांच लोगों को मिल गया तो हमें पता चल गया हाँ ये वो वही वीडियो है।
हम्म
तो इस पर्टिकुलर चैनल ने उस पर स्पॉन्सर डाला नहीं, जबकि ये था तो स्पॉन्सर्ड ही।
हम्म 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 let's take the name bro.
और अब हाँ हाँ हमने लिया है मैंने ये टिगोर वाले केस के लिए I am talking about Rachit motor octane की बात कर रहा हूँ।
हाँ, एक और वाले case में से for example motor octane है, Evo I think
evo India का नहीं, ईवो वाला Tata Harrier Safari dark edition था जिस हाँ जिस, जिसमें उन्होंने Declare नहीं किया था कि स्पॉन्सर्ड वीडियो, जबकि था वो, वो वैसे मोस्टली करते नहीं है डिक्लेयर।
possibly one one of those one of those. हाँ, ऐसे ईवो का ninety percent time we haven't seen it.
हाँ तो Anyway तो वहाँ पे जब लॉन्ग टर्म डील होती है तो प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि हमें भी कई बार पता नहीं चलता है ये कहाँ प्रमोट करा कहाँ नहीं करा। ऑनेस्टली उसका डायरेक्टली कोई तोड़ नहीं है हमारे पास में नहीं है, तो आपको तो और मुश्किल होगा फाइंड करना, बट पता चल जाता है कि किसका कहाँ टिल्ट ज़्यादा आ रहा है, कौन ज़्यादा क्या पुश कर रहा है, कौन ज़्यादा क्या रिकमेंड कर रहा है। और यूजुअली ब्रांड जब लंबे टाइम के लिए पैसा देते हैं तो वो सिर्फ ऐसे नहीं बोलते हैं कि आप हर वीडियो में सटली हमारी तारीफ करते हो, ऐसा नहीं होता है। वो चाहते हैं कॉन्क्रीट कुछ कि ये आपने हमारे लिए डेडिकेटेड वीडियो किया, ये आपने हमारे लिए डेडिकेटेड पोस्ट किया, तो पता तो चलता जाएगा आपको, टिल्ट विल्ट सा पता चलता जाएगा। It's just कि आपको थोड़ी सी समझदारी दिखानी पड़ेगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है।
करेक्ट.
और जो लोग कर रहे हैं ऐसा काम उनको टोको, और जब वो डिक्लेयर करते हैं तब उनको जाके गाली मत दो, तब वो बढ़िया काम कर रहे हैं।
Hmm
एटलीस्ट अप्रिशिएट नहीं करना तो बोलो भी मत उसके बारे में। And I think it's important कि वो content देखो जो आपको पसंद आ रहा है, ना कि वो जो आपको लगता है अच्छा ये पेड नहीं है ये पेड है।
hmm hmm
इससे बेटर है आप वो देखो जो आपको सही लग रहा है, जो आपको पसंद आ रहा है।
Hmm, hmm. It's all about, see, the only request that we have from the brands and the creators, जस्ट बी ट्रांसपेरेंट ये आप ही की जनता है जो आपने अपनी मेहनत से uh, बनाई है।
हम्म।
इन्हीं का ट्रस्ट तोड़कर उनके पंद्रह बीस लाख रुपए का नुकसान मत कराओ।
हम्म।
Because car buying is still the second biggest investment in this country after a house और वो चीज़ में आप लोगों का भरोसा नहीं तोड़ सकते हो, क्योंकि फिर आपने किसी से इन्फ्लुएंस होकर गाड़ी ले ली है और आप उस बंदे को कोई मेल करके देखना कि मेरी गाड़ी में दिक्कत आई है।
हम्म। हम्म।
If that guy stands for you आपको क्लियरली पता पड़ जाएगा कि ऐसा कुछ नहीं होगा।
हाँ। hmm. hmm. हम्म हम्म हम्म।
The only guy is going to stand for you is the one who is going to suggest you the right thing.
हाँ एग्जैक्टली हम्म।
पॉइंट ये है। तो यही है आज का वीडियो।
बट ठीक है I think एक और <laughs> वो कहते हैं ना पड़ी लकड़ी ले ली हमने बट कोई बात नहीं।
<laughs> उड़ता ले लिया है इनका कहने का मतलब है।
हाँ, हाँ, तो ठीक है अब जैसा भी है।
तो ये बाकी आज के पॉडकास्ट में इतना ही था। बस आपको इन्फॉर्म करना भी ज़रूरी है क्योंकि इन्फॉर्म्ड व्यूअर होंगे तो हमारे लिए ज़्यादा फ़ायदे वाली बात है। ऑनेस्टली हमारे जैसे creators के लिए तो बहुत ज़्यादा फ़ायदे वाली बात है। बाकी अगर कुछ और सवाल अभी भी इससे रिलेटेड हों तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, गगन भी ऐसे पूछ सकते हो।
एंड प्लीज़ don't ask कि क्या ये बंदा स्पॉन्सर्ड वीडियो करता है आप बताओ क्या ये बंदा नहीं करता है हमें बताओ।
इनफैक्ट आप बताओ मैं।
आप बताओ हमें कि आपको क्या लगता है किन के कौन से वीडियोस आपको स्पॉन्सर्ड लगे बट उनमें डिक्लेरेशन नहीं था।
राइट
उनके बारे में ज़िक्र करो। Let's see कितने creators ऑनेस्टली आके आंसर करने का गट्स रखते हैं यहाँ पे।
इनफैक्ट अब जब हमने आईकोटी किया था लोग बोले कि आ, कि पैसे का फ्लो होता है इधर से आता है उधर से आता है। You गेव that example तो लोग तो आईकोटी वाले कहीं नाराज़ हो गए थे कि ऐसे थोड़ी होता है।
हाँ। हम्म। हाँ एक पर्टिकुलर अवार्ड ऑर्गेनाइजेशन वाले नाराज़ हो गए थे।
हाँ हाँ हाँ।
मतलब बेसिकली हमें उन्होंने ऑनलाइन भी आके कहा था एक्चुअली ट्विटर पे भी कई लोगों ने कह दिया था।
हम्म राइट राइट हाँ हाँ।
बाकी हम मिलते रहते हैं ड्राइव वाइव से तो बोलते हैं अच्छा अच्छा तुम तो ऐसे बोलते हो तुम तो अपनी थियरी बना रहे हो क्या? ऐसा कुछ बोला।
राइट तो थियरी तो थियरी का मतलब यही है कि जब लॉन्ग टर्म डील्स में आप आते हो तो आप automatically you try and influence a publication और समबडी तो वो पैसे का फ्लो वहाँ है।
हम्म।
ऐसे नहीं कि अवार्ड नाइट के दिन एक अटैची के अंदर पैसा आ रहा है।
हाँ ऐसा कोई नहीं करता भाई।
ठीक है। हाँ ऐसे तो हाँ हाँ।
No no one pays for the review by the way ये बता दूँ। जब पहली फ़र्स्ट मीडिया ड्राइवर कोई भी रिव्यू के लिए ऐसा नहीं हो रहा कि भैया रात को सब जने आ जाओ सुबह गाड़ी चलानी ये लो अटैच में पैसे भर भर के ऐसा नहीं होता है। बाय the way एक चीज़ होती है जो कि it's not really a bribe या it's not really something जो डायरेक्टली आपको इन्फ्लुएंस करने के लिए दिया जाता है बट हल्का सा सॉफ्ट कॉर्नर बनता है वो होता है गिफ्ट्स जो अवार्ड्स सॉरी not award ये अपना मीडिया राइट से पहले मिलते हैं।
हाँ। Media drives.
हम जितनी बार भी मीडिया राइट पे जाते हैं हमें most of the time let's say ninety percent of the time brand कोई ना कोई गिफ्ट हमें देता है कि चलो आप आए हो अपने टाइम निकाला है ये लो गिफ्ट।
Hmm. Hmm.
अभी ऑफ़ लेटली मैंने हम दोनों ने लेना बंद कर दिया है शायद आ,
I think it's been almost over an year, I guess.
ए, हाँ एक साल से भी ज़्यादा हो गया।
एक साल से ज़्यादा.
कोविड के बाद से बेसिकली ट्राई हमने शुरू करने किया था।
Like we we made it uh, pretty clear that we don't take it and you know uh, we are happy without these.
हाँ। so हमने हमें ये भी पता है कि हर ब्रांड का इंटेंशन हर बार ये नहीं है कि भैया ये अब तुम ये लो आपने एक काम करो आपने हमसे डायरी ले ली अब फ्री में रिव्यू करो या मतलब फ्री में वो करो स्पॉन्सर्ड वीडियो करो।
Hmm.
ऐसा नहीं होता है। हम हमें समझता है रीज़न समझ में आता है but it's most of the time जब वो चीज़ या तो बहुत ज़्यादा क्यूरेटेड हो लेट्स से जिसमें लिख दिया हो मतलब कोई टी शर्ट हो जिसमें नाम लिख दिया हो vikas yogi का या नाम लिख दिया हो gagan choudhary I take it that time कि बहुत ज़्यादा पर्सनलाइज हो गया ये करेंगे भी क्या इसका अब ये खराब ही होने वाली चीज़ है और इतनी एक्सपेंसिव भी नहीं है। जहाँ पे भी नज़र आता है ना कि भाई साहब ये एक्सपेंसिव चीज़ है या इलॉजिकल चीज़ है इसको देने का कोई लॉजिक नहीं है नहीं चाहिए।
राइट
तो वो चीज़ जो है वो भी क्लैरिटी सेंटिटी मेंटेन करनी है। हालांकि उससे बहुत लोग तो अफेक्ट नहीं होते हैं तो इट्स नॉट समथिंग जो आप लोगों को चिंता करनी चाहिए उसकी बट ठीक है मतलब।
हम्म हम्म। बढ़िया। सो आई थिंक हमने थोड़ा बहुत हमारी इंडस्ट्री को थोड़ा सा और खोला है और अपने ओपिनियंस खोले हैं।
हम्म हम्म।
आई होप आपको पसंद आया हो।
आधे घंटे से ज़्यादा हो गया भाई साहब बात करते करते।
देखते हैं क्या पता कट जाए इसमें से कुछ। <laughs> तो तो yeah that's it thank you so much.
हाँ।